मिस्टर माचो मैन, और में मिस्टर माचो मैन, मेरा फेवरेट सूपर हीरो और वो कहते हैं कि अगर हम उनकी सारी बाते मानें, तो हम भी उनकी तरह कुछ भी कर सकते हैं मिस्टर माचो मैन कहते तो इसके मिनदब ये नहीं है कि वो सही कहते है जाओ जाओ, मिस्टर माचो मैन कभी गलत नहीं हो सकते अली, ये मेरा लंच है, मुझे वापस दो नई, अब ये मेरा लंच है Mr. Macho Man कहते हैं कि जो सबसे ताकतवर होता है उसका हर चीज पे हक होता है अच्छा छोड़ो क्लास का टाइम हो गया है तुम जाओ क्लास में मैं तो नहीं जा रहा Mr. Macho Man कहते हैं क्लास में जाने का कुई फाइदा नहीं है जो सीखना है, गूगल कर लो आओ मेरे साथ चलो आगे बढ़ो चलो आगे रुको, जब रुप जाओ कहां जा रहे हो तुम सब नीचे गिर जाओगे रुप जाओ जैनब बेटा, परिशान ना हो काईद, आप यहां मगर वो, सारे लोग वो कहां गए वो कभी थे ही नहीं, यह सिर्फ तुम्हारा खाब है काईद, लोग ऐसे कैसे एक दूसरे की बाद बगार सोचे समझे मान सकते हैं बेटा, अफसोस की बात है कि हर कोई खुद सोचने के लिए तो तयार नहीं, मगर दूसरों के पीछे सोचे समझे बगार चलने के लिए तयार है क्या इसका कोई हल नहीं है? हल बिलकुल है जैन, लोगों की बात जरूर सुन, और तमीज से सुन मगर फिर अपनी सोच का इस्तमाल करो, और खुद फैसला करो कि दूसरों की बात सही है या खलत, कभी भी किसी की बात खुद सोच समझे बगईर ना मानना बच्चों, मिस्टर माचो मैन आ गिया है और अब मिस्टर माचो मैन तुम सब कीलिष टंट करके दिखाएगा अली, तुम क्या कर रहे हो? मैं मिस्टर माचो मैन की तरह इस बाइक से हवा में 360 मारूंगा अली, तुम्हार दिमाग तो ठीक है, तुम गिर जाओगे यह सिर्फ तुम्हारी सोच है, मिस्टर माचो मैन कहते हैं कि अगर तुम उनकी बात सुनो, तुम कुछ भी कर सकते हो और अब मैं यह स्टन्ट करके दिखाऊंगा अली, नहीं, खुद सोचो, तुम उन्ही पाइट चला नहीं सीकिए तुमारा ख्याल है कि तुम इस तरह के स्टन्स कर सकते हो मगर, मगर, मिस्टर माचो मैनने तो कहा था अली, सिर्फ अमनी सोच के इसेमाल करो, मिस्टर माचो मैन की सोच कह था हाँ, तुम शायद सही कह रही हो वाउ, ये रैंप तो वाक़ी बहुत उंचा है तनी मैं क्या सोच रहा था तुम कुछ नहीं सोच रहे थे यहीं तो मसला था